फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, अड़सठवीं bpsc के लिए paid Telegram daily target batch start कर दिया जा चुका है। डेली टारगेट बैच में देखिए डेली टारगेट्स और रिवीजन आपको इसमें करवाए जाएंगे। टारगेट करने के बाद बिहार स्पेशल सारा पीडीएफ यहाँ पे दिया जाएगा, चाहे हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी हो या करंट अफेयर्स हो, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। अलग अलग कोचिंग संस्थान इनके जो प्रैक्टिस सेट मार्केट में आते हैं लाइक आस्था परफेक्शन दृष्टि, तो जैसे जैसे मार्केट में इनके प्रैक्टिस सेट आएंगे वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा। हमारे हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएंगे और साथ ही साथ सारे सब्जेक्ट के जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है आपको हमारे ग्रुप में मिल जाएगा। यानी कि हमारे ग्रुप में आने के बाद आपको और कुछ भी करने की जरूरत नहीं, आपको सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल करवा दिया जाएगा। करंट अफेयर्स का भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग व्हाट्सएप के ऊपर में आप लोग मैसेज करेंगे, पेमेंट डिटेल जान लेंगे और पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट भेजेंगे, फिर आपको ऐड कर लिया जाएगा ग्रुप के अंदर में। धन्यवाद।
जय हिंद, welcome to mission competition. मैं राहुल आप सबका स्वागत करता हूँ। सो देखिए, प्रतियोगिता दर्पण का हमने ये सार संग्रह सीरीज स्टार्ट किया है। कल हमने Set 1 करवा दिया था, जहाँ सामने मैं Set नंबर 2 लेके हाजिर हूँ। अगर आपने इसका Set 1 नहीं देखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से जाकर आप डायरेक्टली इसका Set नंबर 1 देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वाला जो सीरीज़ है ये आपके 68वीं bpsc हो या तो जो बिहार एसएससी अभी जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ फर्स्ट शिफ्ट, उसका जो एग्ज़ाम होने वाला री एग्ज़ाम, उसमें भी काम आएगा। और साथ ही साथ कांस्टेबल हो, कोई भी टाइप का एग्ज़ाम हो, सब में ये काम आएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है, आप लोग इसको मिस बिल्कुल ही मत करिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल सब्सक्राइब करिए। चलिए हम लोग यहाँ से करते हैं जूम। हमारा यहाँ से आता है भारतीय इतिहास वाला पोर्शन और इसको हम लोग करते हैं स्टार्ट। ठीक है, चलिए भाई देखिएगा हमारा जो पहला सवाल यहाँ से आता है, क्या है पहला सवाल? पंच सिद्धांतिका किसके पांच सिद्धांतों से संबंधित है? देखिए ज्योतिष के पांच सिद्धांतों से पंच सिद्धांतिका संबंधित है। नेक्स्ट है, कौन सा प्राचीन नाटक वसुमित्र द्वारा यवनों पर विजय के संबंध में है? तो यवनों पर विजय के संबंध में है मालविका अग्निमित्रम, राइट। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता में जुते हुए खेत कहाँ मिले हैं? तो जुते हुए खेत सिंधु घाटी सभ्यता में देखिए कालीबंगा में मिले हैं आपको। नेक्स्ट है देखिए नंबर 4, गायत्री मंत्र ऋग्वेद में किस मंडल में आपको देखने को मिलेगा? तो गायत्री मंत्र जो है अगर हम बात कर ले ऋग्वेद के अंदर में, ध्यान दीजिएगा, ऋग्वेद के अंदर में आपको ये तीसरे मंडल में देखने को मिलेगा। इसमें टोटल 62 सूक्त हैं जो इंद्रदेव और अग्निदेव को समर्पित है। और इसका रचना किसने करा है? तो महर्षि विश्वामित्र जी ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नंबर 5 की ओर। नंबर 5 देखिएगा, नंबर 5 क्या बोल रहा है? अशोक के किस शिलालेख में धम्म नीति का वर्णन है? तो अशोक के जिस शिलालेख में धम्म नीति का वर्णन है वो है देखिए शिलालेख नंबर 11वें में, राइट। नेक्स्ट है, ना, ना, नाभिवर्ष किस देश का ऐतिहासिक नाम है? नाभिवर्ष बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको वीवीआई करके आप लोग नोट डाउन जरूर कर लीजिए।
फ्रेंड्स, Unacademy लेके आया है
बेहतरीन मौका इस नए साल के अवसर पर। तेईस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा bpsc सब्सक्रिप्शन, या तो आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहें। देखिए ये ऑफर वैलिड है सिर्फ छः जनवरी यानी कि कल तक के लिए। इस ऑफर को पाने के लिए आपको यूज़ करना होगा कोड RKG10, और ये RKG10 code use करते ही आपको 23% डिस्काउंट, अ ह्यूज डिस्काउंट आपको अभी रिसीव होगा। तो अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं फटाफट से जाइए और सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रीवियसली जो 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन टेन, थर्टीन थाउजेंड मिला करता था, उसमें अभी सीधा सीधा तीन हज़ार दस रुपये का डिस्काउंट कर दिया गया है। दस हज़ार में आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और इसी तरह सो ऑन आप और भी सब्सक्रिप्शंस को देख सकते हैं। सो अगर आप लोग चाहते हैं इस न्यू ईयर के ऊपर bpsc के लिए बेहतरीन तरीके से तैयारी करना, Unacademy को ज्वाइन करिए। उसके लिए आपको यूज़ करना होगा कोड RKG10, और RKG10 ये कोड यूज़ करते ही आपको 23% डिस्काउंट मिलेगा। So don't waste it, just grab it. तो नाभि वर्ष जो है, भारत ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार भारत का नाम, भारतवर्ष का पुराना नाम नाभिवर्ष था। तो यहाँ पे आप इस चीज़ को समझ सकते हो कि भारत का पुराना नाम भारतवर्ष था और भारतवर्ष से भी पहले इसका नाम नाभिवर्ष था, जो पहले जैन तीर्थंकर ऋषभदेव के पिता राजा नाभि के नाम पर रखा हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग नंबर सात, सातवाहन वंश के किस राजा ने गाथा सप्तशती की रचना की है? तो गाथा सप्तशती की रचना राजा हाल ने की है। ध्यान रखिएगा, राजा हाल, हाल ने गाथा सप्तशती की रचना की, जो प्राकृत भाषा में प्रेम कविताओं का ये बेसिकली कलेक्शन है। नेक्स्ट है, किस सूफी संत को चिरागे देहलवी कहा जाता है? तो चिरागे देहलवी के नाम से शेख नसीरुद्दीन महमूद को बोला जाता है। नंबर नौ, चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने किसे हराया था? तो चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को पराजित किया था। नेक्स्ट है हमारा नंबर दस, देखिएगा, मुल्क खादिम के नाम से कौन सा राजा जाना जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, याद रखिएगा। मुल्क खादिम, मराठा साम्राज्य जो है ना, इनको मराठा साम्राज्य के जो राजा होते थे इनको मुल्क खादिम के नाम से जाना जाता था। अब हमारा आता है यहाँ से देखिए स्वतंत्रता आंदोलन से, नेशनल रेवोल्यूशन मूवमेंट जो रहे हैं वहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे आते हैं। कौन से वायसराय ओवेन मेरिडिथ के उपनाम से कविताएं लिखते थे? वीवीआई कर लीजिए, ये बहुत बार bpsc में भी पूछ चुका है ये सवाल, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लॉर्ड लिटन, ये ओवेन मेरेडिथ के नाम से लॉर्ड लिटन अपनी कविताओं को प्रकाशित किया करते थे। नेक्स्ट है, केवल पागल खाने के बाहर खड़े पागल लोग ही आज़ादी की बातें कर सकते हैं और सोच सकते हैं। स्वराज के संदर्भ में ये वाला स्टेटमेंट या कथन किसका है? तो ये है जीके गोखले जी। ध्यान रखिएगा, जीके गोखले जो है वो मॉडरेट यानी कि नरमपंथी दल से इनका संबंध रहा है। ठीक है, नंबर थर्टीन देखिएगा, किस दिन को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में घोषित किया गया था? तो प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस या डायरेक्ट एक्शन डे ये 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग के द्वारा घोषित किया गया था।
नेक्स्ट है, यह रिपोर्ट रद्दी कागजों की ढेर में रखने योग्य है। साइमन रिपोर्ट के संबंध में यह स्टेटमेंट किसका था? तो सर शिवस्वामी अय्यर जी का जो है ना ये स्टेटमेंट था, है ना, साइमन रिपोर्ट के संबंध में। नेक्स्ट है हमारा देखिए, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके शासन में पारित किया गया था? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है लॉर्ड लिटन के शासनकाल में इसको पारित किया गया था। नेक्स्ट, मुझ पर किया गया लाठी का एक एक प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के कफन में कील बनकर रहेगा, ये स्टेटमेंट किसका था? तो लाला लाजपत राय जी का ये स्टेटमेंट था। इसको आप लोग कोरिलेट भी कर सकते हैं। लाला लाजपत राय की मृत्यु जो है उनके ऊपर लाठियों से प्रहार करने की वजह से इनकी डेथ हुई थी, तो इससे भी आप कोरिलेट कर सकते हैं, मरने से पहले उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था। नेक्स्ट है हमारा देखिए, अंग्रेजों ने भारत में प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की, तो ये कब की थी? तो देखिए भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा अंग्रेजों ने प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की थी। नेक्स्ट है, कांग्रेस वास्तव में बिना हथियार के गृह युद्ध में है, कांग्रेस संदर्भ में ये कथन किसका था? तो ये कथन था कांग्रेस संदर्भ में सर सैयद अहमद खां का, राइट। नेक्स्ट है, किसने टिप्पणी की है कि नेहरू एक देशभक्त हैं जबकि जिन्ना एक राजनेता? ये स्टेटमेंट था सर मोहम्मद इकबाल का, ठीक है, यही है वो मोहम्मद इकबाल जिन्होंने लिखा है सारे जहां से अच्छा। नेक्स्ट है देखिए, जिन्ना ने किस योजना को सड़े अंग कटे और दीमक लगे पाकिस्तान की योजना कहकर अस्वीकार कर दिया था? तो राजगोपालाचारी जी ने, ठीक है। तो जिन्ना ने किस योजना को राजगोपाली जिन्ना ने किस योजना को सड़े अंग कटे और दीमक लगे पाकिस्तान की योजना कहकर अस्वीकार कर दिया था? तो देखिए राजगोपालाचारी जी ने करा था। आगे बढ़ते हैं हम लोग, भारतीय राज्य व्यवस्था यहाँ से आते हैं, यानी पॉलिटी के क्वेश्चन यहाँ से हमारे आते हैं। देखिएगा, संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि सभी सार्वजनिक स्थान सभी नागरिकों के लिए खुले हुए हैं? यह आर्टिकल 15(2 के अंदर में ये वाला स्टेटमेंट दिया गया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट है देखिए, भारत के संविधान के अनुसार नागरिकों को कितनी स्वतंत्रताएं दी गई हैं? तो भारतीय संविधान के अनुसार नागरिकों को देखिए छह प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई हैं। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, संघ के निर्माण की स्वतंत्रता, भारत में कहीं भी भ्रमण करने की स्वतंत्रता, व्यवसाय की स्वतंत्रता और निवास की स्वतंत्रता। ये छह प्रकार की स्वतंत्रता भारत के संविधान के अनुसार नागरिकों को हमारे प्राप्त है। 23 देखिएगा, जो विषय केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में किसी में नहीं है उन पर कानून बनाने का अधिकार किसे है? देखिए वैसा विषय जो ना ही केंद्र सूची में है, ना ही राज्य सूची में और ना ही समवर्ती सूची में है, उस पर केवल संसद ही बना सकता है कानून। नेक्स्ट देखिए 24, अब तक भारत के संविधान की प्रस्तावना कितनी बार बदली गई है? टोटल अगर हम बात करें तो केवल एक ही बार भारत के संविधान की जो प्रस्तावना है इसमें चेंज करा गया है। 1976 में ये बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था, जिसके अंतर्गत धर्मनिरपेक्ष समाजवादी अखंडता शब्द को एड ऑन करा गया था।
नंबर 25 देखिएगा। नेक्स्ट, भारत में कितने प्रकार के आपातकाल हैं? तीन प्रकार के टोटल भारत में आपातकाल हैं, जिसमें से पहला है राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा है प्रादेशिक आपातकाल, तीसरा है वित्तीय आपातकाल। इनमें से वित्तीय आपातकाल आज तक भारत में लगाने की नौबत नहीं आई है, टचवुड, और आगे भी ना आए। नेक्स्ट है हमारा, भारत में गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स किसे कहा जाता है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को जो है गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट देखिएगा, पंचायती राज स्थानों में सुधार के लिए अशोक मेहता समिति कब बनाई गई थी? देखिए 1977 में अशोक मेहता समिति का निर्माण किया गया था पंचायती राज संस्थानों में सुधार के लिए। असम, असम पुनर्गठन अधिनियम 1969 द्वारा किस राज्य का जन्म हुआ है? देखिए इसका जन्म है मेघालय का। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, भारत के संप्रभुता लोकतांत्रिक गणराज्य के कितने दिन बाद सर्वोच्च न्यायालय अस्तित्व में आया था? देखिए दो दिन बाद आया था। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 28 जनवरी 1950 को हुई थी और करेंटली वर्तमान परिसर में सर्वोच्च न्यायालय उन्नीस सौ अंठानवे से शुरू हुआ है। चलिए नेक्स्ट है हमारा, देखिएगा, किसी भी नागरिक के साथ केवल धर्म, जाति, लिंग, वंश, जाति, स्थान, निवास या उन, उनमें से किसी आधार पर राज्य के तहत किसी से भी रोजगार या कार्यालय के संबंध में अपात्र या भेदभाव नहीं किया जाएगा, यह किस अनुच्छेद में है? देखिए ये आर्टिकल 16 में आपको देखने को मिल जाता है। भारत एवं विश्व भूगोल यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है। देखिए थोड़ा सा आपको क्लीन अगर ना दिखाई दे, आप लोग बस मुझे सुनिए और आप लोग एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए। उत्तर भारत के विशाल मैदान, गंगा के मैदान और दक्कन पठार के मैदान के बीच किस पर्वत श्रृंखला का विभाजन किया गया है? देखिए विंध्य पर्वत श्रृंखला का विभाजन मिल जाएगा आपको। भारत के कितने राज्य की सीमा भूटान से लगती है? तो देखिए टोटल चार राज्यों की सीमा भूटान से लगती है भारत की, वो है असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। इन सब की सीमाएं लगती है किससे? भूटान से। नेक्स्ट है, एशिया के पहले जल विद्युत ऊर्जा स्टेशन शिव समुद्र की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1902 में हुई थी। पाक जल डमरू मध्य कहाँ पर स्थित है? ध्यान रखिएगा ये पाक जल डमरू मध्य जो है भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के मन्नार के बीच में स्थित है। इस क्षेत्र में प्रसिद्ध राम सेतु ब्रिज जो है वो स्टैब्लिश्ड है। नेक्स्ट है हमारा, देखिए अगलुहास महासागरीय धारा किससे संबंधित है? देखिएगा अगलुहास महासागरीय धारा जो है इसका संबंध है इंडियन ओशन से, यानी हिंद महासागर से। नेक्स्ट है कुंचिकल झरना किस राज्य में स्थित है? देखिए कुंचिकल झरना जो है ये कर्नाटका में स्थित है। कुंचिकल झरना कर्नाटक के शिमोगा जिले में स्थित है और इसकी कुल ऊंचाई चौदह सौ तिरानवे मीटर है। यह भारत का सबसे ऊंचा झरना है। फ्रेंड्स, अब तक आपको अगर हमारा कंटेंट, हमारा वीडियो अच्छा लग रहा हो, ज़रूर से ज़रूर कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए।
नंबर 37 देखते हैं, बाबा बुदीन पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? देखिए बाबा बुदीन पहाड़ी जो है, ये बाबा बुदीन पहाड़ी कर्नाटक के चिकमंगलूर में स्थित है, बाबा बुदीन की पहाड़ी। किस पर्वत को five treasures of great show कहा जाता है? देखिए कंचनजंगा को कहा जाता है। कंचनजंगा विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है और इसकी ऊंचाई पचासी सौ छियासी मीटर है और इसकी जो चोटी है, जो मतलब कंचनजंगा चोटी है, वो भारत में ही है। यह पर्वत नेपाल और सिक्किम के बीच में स्थित है, ठीक है। <coughs> माफ़ी चाहूँगा। नेक्स्ट है हमारा, देखिए समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? इसको हम लोग देखिए आइसोगोनल कहते हैं, राइट। समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को। रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? देखिए रेनेल जलधारा जो है यह आपको अटलांटिक महासागर की जलधारा है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, पर्यावरण और जैव विविधता से हमारा सवाल आ जाता है। देखिएगा भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कच्छ की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी में स्थित समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है जो भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी स्थापना 1982 में करी गई थी। सारे डिटेल्स आपको यहाँ से मिल गए। 42 देखिएगा, ओजोन डे मनाने की घोषणा किस प्रोटोकॉल में हुई थी? देखिए नागोया प्रोटोकॉल में हुआ था वर्ल्ड ओजोन डे मनाने की घोषणा, ठीक है। ये दिवस जो है हर साल 16 दिसंबर को मनाया जाता है और इसकी घोषणा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 के तहत हुई थी। नेक्स्ट है, परिम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? देखिएगा केरल के पलक्कड़ जिले में है, राइट। चलिए नेक्स्ट है हमारा, देखिए रेड डाटा बुक किन खतरे में स्थित प्राणियों की लिस्ट जारी करता है? देखिए ये जानवर, पेड़, फुंगी, रेड डाटा बुक उन प्रजातियों की सूची है जो खतरे में होते हैं। हर रेड डाटा बुक में जानवर या वृक्ष अथवा फुंगी की लिस्ट होती है जो खतरे में होते हैं या लुप्त प्राय होने वाले होते हैं। 45 जैव विविधता की प्रचुरता तथा क्षेत्र विशेष जीवों की प्रमुखता वाले संवेदनशील स्थल को क्या कहते हैं? देखिए तप्त स्थल उनको हम कहते हैं। वैसा स्थल जो जैव विविधता की प्रचुरता तथा क्षेत्र विशेषी जीवों की प्रमुखता वाले संवेदनशील स्थल होते हैं उनको हम लोग तप्त स्थल कहते हैं। 46 भारत का पहला तितली पार्क किस राष्ट्रीय उद्यान में विकसित किया गया है? देखिएगा ये बेनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटका में जो है पहला भारत का तितली पार्क विकसित किया गया है। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन आकलन INCCA के लिए भारतीय नेटवर्क में संस्थानों की संख्या क्या है? 127 है। नेक्स्ट, बुक्सा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? देखिए बुक्सा टाइगर रिजर्व आपको वेस्ट बंगाल में देखने को मिल जाएगा। मिल्लेम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे अवस्थित है? देखिएगा ये गोवा में अवस्थित है मिल्लेम राष्ट्रीय उद्यान।
नेक्स्ट देखिएगा, यूट्रोफिकेशन, ऑक्सीजन की कमी और पानी की गुणवत्ता मछली और अन्य पशु आबादी में गंभीर कमी के कारण होती है, जो अंततः विशेष पारिस्थितिकी तंत्र को नष्ट कर देती है। इसका क्या कारण है? इसका कारण है देखिए रासायनिक पोषक तत्वों और नाइट्रोजन या फास्फोरस युक्त यौगिकों में वृद्धि, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक है भारतीय अर्थव्यवस्था, इकोनॉमिक्स से यहाँ हमारे सवाल आ जाते हैं। डीटीएए इसका पूरा नाम क्या है? देखिए डीटीएए का पूरा नाम हो जाएगा double taxation avoidance agreement. Okay, next है प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वाधिक प्राथमिकता दी गई थी? तो पहला पंचवर्षीय योजना को में जो है कृषि क्षेत्र को सबसे ज़्यादा प्राथमिकता दी गई थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पंचवर्षीय योजना का आर्किटेक्ट किसे कहा जाता है? देखिए इसका आर्किटेक्ट पीसी महालनोबिस को पंचवर्षीय योजना का आर्किटेक्ट कहा जाता है। नेक्स्ट है ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी के आकलन यानी एस्टिमेशन ऑफ पॉवर्टी हेतु किस सूचकांक या इंडेक्स को आधार माना जाता है? तो कृषि श्रमिकों को उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जो है इसी को बेस माना जाता है। नंबर 55, शहरी क्षेत्र में गरीबी के आकलन हेतु किस सूचकांक को आधार माना जाता है? तो औद्योगिक औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य का सूचकांक जो है इसी को बेस माना जाता है। अच्छा आई थिंक ओके, चलो चलो दोनों सेम है, मुझे लगा मैंने ये करवा दिया है। चलो नेक्स्ट है हमारा भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में पाई जाने वाली बेरोजगारी का मुख्य स्वरूप या कारण क्या है? इसका जो मुख्य स्वरूप या कारण की बात कर लें या प्रचलन बेरोजगारी है। <coughs> सॉरी, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना यानी नरेगा कब शुरू हुआ था? ये देखिए 2 फरवरी 2006 में नरेगा की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट है योजना अवकाश या प्लान हॉलीडेज किस काल की अवधि को माना जाता है? ये देखिए 1966 से उनहत्तर का जो काल था वो योजना अवकाश या योजना प्लान हॉलीडे बोला जाता है। बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना किस योजना के दौरान की गई थी? इसकी स्थापना देखिए तृतीय योजना के दौरान जो है करी गई थी। अगला देखते हैं हम लोग पर्यावरण संरक्षण, बाढ़ नियंत्रण, उर्वरक और डीजल में सब्सिडी के उद्देश्य के लिए योग्यता माल के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, केवल पर्यावरण संरक्षण और बाढ़ नियंत्रण को। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सामान्य विज्ञान। यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है सामान्य विज्ञान एवं तकनीक। ठीक, चलिए ध्यान दीजिएगा, कौन सी बीमारी कौन सी बीमारी से कोयले की खान में काम करने वाले मजदूरों की उम्र कम हो जाती है? ये होता है देखिए सिलिकोसिस। ठीक, प्रकाश स्तंभ में अत्यधिक तेज प्रकाश किस प्रयोजन से होता है? तो अत्यधिक तेज प्रकाश जो है प्रकाश संश्लेषण में, ध्यान रखिएगा। हम्म, कैसे होता है? तो देखिए समुद्र में विभिन्न दिशाओं से आ रहे जहाज़ों का मार्गदर्शन करना और उन्हें चेतावनी देना, तो प्रकाश स्तंभ में अत्यधिक तेज प्रकाश इसीलिए यूज होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किसी कमरे के एक कोने में सेट की खुली सी, सेंट की खुली शीशी रख देने से उसकी खुशबू कमरे में सभी भागों में फैल जाती है, ऐसा किस कारण होता है? देखिए ऐसा होता है विसरण के वजह से, ठीक है, जो फैलाव होता है उस वजह से। वे वे पौधे जो अत्यधिक नमक वाली मिट्टी में उत्पन्न होते हैं क्या कहलाते हैं? देखिए उनको हेलोफाइट्स कहा जाता है। पपीते में पीले रंग का क्या रीज़न होता है? देखिए पपीते में पाया जाता है कैरिकाजेंथीन, इसी वजह से इसमें जो है पपीता पक्के पीला हो जाता है। हींग कहाँ से प्राप्त होता है? देखिए हींग की प्राप्ति होती है पौधे से, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मानव शरीर में विटामिन भंडारित कहाँ होता है? देखिए इसमें जो है मानव शरीर में विटामिन भंडारित होता है अपने लिवर में। नेक्स्ट है देखिए, डार्विन द्वारा प्रकृति चयनवाद के प्रतिपादन में किसका प्रभाव सबसे अधिक था? सबसे अधिक प्रभाव था आबादी पर मल्थस के लेख का। आगे बढ़ते हैं, जब डॉक्टर किसी को कहता है कि उसे टेट्राप्लेजिया हो गया है तो उसका आशय होता है कि उसे पक्षाघात हो गया है, दोनों हाथों एवं दोनों पैरों का। ओके, नेक्स्ट है हमारा, पृथ्वी तथा पुरानी चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है देखिए कार्बन और पोटेशियम डेटिंग का। ओके, चलिए नेक्स्ट यहाँ से हमारा आता है देखिए खेलकूद वाला पॉइंट है हमारा, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। खो खो में कितने क्रॉस लेंस होते हैं? खो खो की बात हो रही है, कितने क्रॉस लेंस होते हैं? देखिए टोटल अगर बात कर ले खो खो की तो आठ हो जाएंगे। किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच में सामान्य समयावधि कितनी होती है? तो 90 मिनट का समयावधि जो है एक फुटबॉल मैच में दिया जाता है। घुड़सवार का खेल परिसर किस नाम से जाना जाता है? उसको हम लोग एरिना बोलते हैं, जो एरिया होता है घुड़सवारों का। टोक्यो ओलंपिक 2020 का शुभंकर क्या है? तो मिराई टोवा इसका शुभंकर है। आई थिंक कल वाले भी जो सेट था उसमें भी ये वाला सवाल था, तो आई होप आप लोगों को ये याद होगा। वॉली स्मैश सर्विस शब्द किस खेल से संबंधित है? देखिए ये टेबल टेनिस से संबंधित है। इलेक्ट्रा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? इसका संबंध है देखिए टेबल टेनिस से। सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से है संबंधित?
हॉकी से। नेक्स्ट हमारा देखिए, स्केटिंग खेले जाने वाले स्थानों को क्या कहा जाता है? देखिए इसको हम लोग बोलते हैं रिक, ठीक है। डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? डीसीएम ट्रॉफी का संबंध है फुटबॉल से। निशानेबाजी और तीरंदाजी का खेल परिसर किस नाम से जाना जाता है? देखिए इसको हम लोग बोलते हैं रेंज, राइट। हमारा नेक्स्ट आता है कृषि। राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? नागपुर में। खरीफ की फसल है कौन कौन सा? ज्वार, बाजरा, मक्का, चावल, तिल एक्सेट्रा। रबी की कौन सी फसलें हैं? गेहूं, चना, जौ, मटर, सरसों, आलू एक्सेट्रा। ये सारी रबी की फसलें हैं। नेक्स्ट देखिएगा, गेहूं की फसल को कितनी बार सिंचित करने की आवश्यकता होती है? तो गेहूं की फसलों को टोटल देखिए छः बार सिंचित करने की आवश्यकता होती है। कपास का रेशा मुख्य रूप से बना होता है सेल्यूलोज का। निषेचन के बिना फल के विकास को क्या कहते हैं? पार्थेनोकार्प बोलते हैं इसको हम लोग। नेक्स्ट देखिएगा, पौधे में जिंक का मुख्य कार्य क्या होता है? तो पौधे में जिंक का जो है मुख्य कार्य होता है ट्रिप्टोफॉस के निर्माण हेतु ये आवश्यक होता है। गांठ गोभी हेतु किस तरह की मृदा आवश्यकता होती है? देखिए दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है गांठ गोभी के लिए। वीड मैनेजर, ये देखिए खरपतवार अनुसंधान निदेशालय जबलपुर द्वारा विकसित मोबाइल ऐप है वीड मैनेजर, ठीक है। वीड यानी कि खरपतवार। किसे मानव उत्पाद धान यानी मैन मेड सीरियल्स कहा जाता है? देखिए ट्रिटिकल्स को जो है मैन मेड सीरियल्स कहा जाता है। यहाँ से हमारा जो है आखिरी सवाल आ जाता है, यानी आखिरी पॉइंट की ओर हम लोग अपने विविध की ओर, स्टैटिक्स की ओर। चलिए, पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी वल्लभाचार्य ने। जब तक जीवित रहो सुखी रहो, सुख से जीवित रहो, चाहे इसके लिए ऋण ही लेना पड़े, क्योंकि शरीर के भस्मीभूत हो जाने पर पुनरागमन नहीं हो सकता है। पुनर्जन्म का निषेध करने वाली यह युक्ति किसकी थी? ये देखिए चार्वाकों की युक्ति थी। नेक्स्ट है, किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है? देखिएगा ये प्रतिपादित किया था आजीविकों ने, ठीक है। कौन सा त्यौहार इस्लाम धर्म में रमजान महीने का अंत प्रदर्शित करता है? ईद उल फितर। ईसा मसीह के पुनर्जीवित होने की स्मृति में मनाया जाने वाला जो त्यौहार है वो है ईस्टर। नेक्स्ट है, सियाचिन ग्लेशियर किस राज्य में है? देखिए जे एंड के में है, यानी कि जम्मू एंड कश्मीर में। आगे हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा गोसाई दूत मूल नाम किस रचनाकार का है? देखिए ये मूल नाम है सुमित, सुमित्रा नंदन पंत जी का। नेक्स्ट, भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थान स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? जैन मतों से है स्थानकवासी संप्रदाय का मत। ईद उल जुल्हा किसकी याद में मनाया जाता है? देखिए, हज़रत इब्राहिम की याद में ईद उल जुल्हा मनाया जाता है। माँ का दूध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इनमें से अभाव किस चीज़ का होता है? तो वो होता है आयरन का, यानी कि लोहे का, राइट। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा सेट नंबर टू। उम्मीद करता हूँ आपको ये काफ़ी पसंद आया होगा। कमेंट करके ज़रूर अपने राय हमारे साथ शेयर करिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को भी लाइक करिए and kindly share our video. Subscribe नहीं किया है सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए चैनल को। Till then take care, bye bye, God bless you all.